अटल आवासीय विद्यालय एक ऐसा विद्यालय है जो किसी 5 स्टार होटल से कम नहीं है और इस विद्यालय में पढ़ेंगे आर्थिक रूप से कमजोर बच्चे या श्रमिकों के बच्चे और साथ में ही जिन्होंने कोविड-19 के दौरान अपने माँ-बाप को खो दिया है, उन बच्चों को यहाँ पर आवासीय सुविधा के साथ ही उनके अंदर शिक्षा की अलख जगाई जाएगी ताकि वे समाज की मुख्य धारा से जुड़ सकें। जुलाई से यहाँ कक्षाएं शुरू हो जाएंगी।
ये विद्यालय अटल आवासीय विद्यालय पूरे उत्तर प्रदेश में 18 मंडल में खोले गए हैं, जिसमें से ये लखनऊ मंडल के विद्यालय है। इसमें उत्तर प्रदेश भवन एवं अन्य सन्निर्माण कर्मकार जो आ, कल्याण बोर्ड है, उसके बच्चे जो उसमें पंजीकृत है वो बच्चे यहाँ पर पढ़ेंगे। वो भी तीन साल पहले पंजीकृत होने चाहिए और वो बच्चे 10 से 13 वर्ष की आयु के बीच के हो। उनके हमने एप्लीकेशन फॉर्म भरवाए अभी और उनके टेस्ट 11 जून को आयोजित हो गए हैं। बहुत जल्दी उनका रिजल्ट आने वाला है। उन बच्चों का यहाँ पर प्रवेश दिया जाएगा। इसके अलावा जिन्होंने अपने माँ बाप को कोरोना काल में खो दिया है, ऐसे बच्चों को या मुख्यमंत्री के जो और योजनाएं हैं उनमें जो बच्चे पंजीकृत हैं प्रोबेशन अधिकारी के यहाँ पर, उन बच्चों का प्रवेश यहाँ पर दिया जाएगा।
सर, ये किस क्लास तक का होगा स्कूल?
ये अभी मैडम कक्षा छः में यहाँ पर बच्चों के प्रवेश दिया जाएगा। वैसे ये कक्षा छः से बारहवीं तक यहाँ पर कक्षाएं संचालित होगी और ये सीबीएसई बोर्ड से संचालित होगी, उनके अधीन ही होगा ये अटल आवासीय विद्यालय।
सर ये सीबीएसई बोर्ड? सर, यहाँ पर लगभग मान के चलें कि क्लासेस कब से शुरू हो जाएंगी, जुलाई के किस डेट तक?
यहाँ पर जो कक्षाएं हैं वो हमें जुलाई में 15 जुलाई के लगभग हम शुरू करने जा रहे हैं, क्योंकि हमारे पास में सभी प्रबंध हमने कर लिए हैं और शिक्षक का नियुक्ति भी बहुत जल्दी होने वाली है। वो शिक्षक भी हमारे पास आ जाएंगे। इसके अलावा जो हमारी आउटसोर्सिंग कंपनियां हैं उनके टेंडर होने जा रहे हैं और वो भी इसी माह के अंत तक हमारे पास में सभी प्रबंध हो जाएंगे।
सर, यहाँ पर बच्चे रहेंगे भी और यहीं पे पढ़ेंगे भी?
जी, यहीं पर ही बच्चों के आवास है। इस साइड में आप पीछे देखेंगे हमारे एकेडमिक ब्लॉक के पीछे लड़कियों के लिए अलग है और लड़कों के लिए अलग बने हुए हैं। लड़कों का हॉस्टल अलग है, लड़कियों के हॉस्टल अलग है, लड़कियों का मैस अलग है, लड़कों का मैस अलग है, दोनों के निवास अलग अलग है। खेल के मैदान यहाँ पर पीछे बहुत ज़्यादा है, क्योंकि ग्रामीण अंचल से हमारे पास बच्चे आएंगे तो उन्हें खेलने की ज़्यादा ज़रूरत है। इसके अलावा हॉबी क्लासेस जितने भी है, म्यूजिक है, आर्ट है, दूसरी कलाएं हैं जो वो यहाँ पर आयोजित बच्चे उनका अध्ययन करेंगे। हमारे पास कंप्यूटर लैब बहुत अच्छी बनेगी यहाँ पर।
और उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जी का ये ड्रीम प्रोजेक्ट है, ताकि इसमें जो ग्रामीण अंचल के बच्चे हैं वो ना सिर्फ अच्छी पढ़ाई उनको मिल सके, बल्कि उन्हें यहाँ पे खेल कूद के लिए भी सुविधा मिले, लैब भी है जैसा कि प्रिंसिपल सर ने हमें बताया, और साथ में बच्चों के यहाँ आवासीय सुविधा भी दी जाएगी। यहीं बच्चे रहेंगे, यहीं पर उनके खाने की व्यवस्था है और यहीं पर उनकी पढ़ने की व्यवस्था भी है। मैं लखनऊ से अंजलि सिंह राजपूत, न्यूज़ 18।